Okay students, let's now continue with the truth table of the connectives. ठीक है, तो पहला कनेक्टिव है नॉट. नॉट जिसे हम कॉम्प्लीमेंट पी या डैश पी या बार पी से दिखा सकते हैं। ठीक है, तो इसकी टेबल किस तरीके से बनेगी आप देख सकते हो। यहाँ पे ज़ीरो और वन दो वैल्यूज़ पॉसिबल वैल्यूज़ होंगी यहाँ पर हमारे पास, तो ज़ीरो का वन और वन का ज़ीरो हो जाएगा। ओके, सिंपल। एंड अगर हम यहाँ पे बात करें नॉट नॉट पी की, तो जो नॉट नॉट पी है उसमें आपको देख सकते हो आप यहाँ पे not not P result into the P into itself, तो जो पी आ जाएगा तो नॉट नॉट पी। ठीक है, तो पहले पी नॉट हुआ, ठीक है, जो कि वन का ज़ीरो हो जाएगा, और फिर लाइक अगर आपके पास में ये है से ज़ीरो है यहाँ पर और आपने एक बार लगाया, ठीक है, और एक बार और लगाया, तो ये हो जाएगा आपका इस तरीके से वन और बार। ठीक है, तो पहला वन बार जो आपका लगा हुआ था वो हो गया यहाँ पर इस तरीके से। ठीक है, और दूसरा आप देख सकते हो यहाँ पर अभी, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि जैसे आप ये आगे फर्दर कंटिन्यू करोगे तो you will get a zero back. ठीक है, तो ज़ीरो का आपको ज़ीरो वापस मिल गया, तो ये यहाँ पर हो रहा है P bar equals to P, तो पी बार का वापस से आपको पी मिल रहा है। Okay, like this. Next is disjunction यानी कि और, तो दिसजंक्शन में किस तरीके से काम होगा, ज़ीरो एंड ज़ीरो। तो ये ज़ीरो ज़ीरो कहाँ से आया है पी क्यू के लिए, तो ये आपके सीरियल नंबर्स हैं ज़ीरो वन टू एंड थ्री। तो जब हम टू की बात कर रहे हैं तो टू टू दी पावर यानी कि four combination of values can be there. तो जब फोर कॉम्बिनेशन ऑफ वैल्यूज़ को हम यहाँ पर लेकर चलेंगे तो फोर कॉम्बिनेशन में zero one two three four आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी। Zero one two three four, zero का बाइनरी होता है ज़ीरो ज़ीरो, वन का बाइनरी होता है ज़ीरो वन, इसका one zero and one one. ठीक है, अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे पी और क्यू को वैल्यूज़ असाइन कर देंगे और फिर यहाँ पर और लगाया हुआ है। तो और में एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर जो वन है वो ट्रू है और ज़ीरो है फॉल्स। तो और में अगर दोनों फॉल्स यानी कि दोनों ज़ीरो होंगे तो ज़ीरो मिलेगा, कोई एक भी अगर ट्रू है तो वन मिलेगा, ट्रू मिलेगा। ओके, तो इसलिए सिर्फ पहले वाले कॉम्बिनेशन में जहाँ ज़ीरो ज़ीरो है आपको ज़ीरो मिल रहा है, अदरवाइज़ तीनों में आपको वन मिल रहा है। नाउ नेक्स्ट कंजक्शन यानी कि एंड। तो एंड के लिए आपको यहाँ पर टेबल uh, बनानी है, वही फोर कॉम्बिनेशन फिर से होंगे ज़ीरो वन टू थ्री, इसकी वैल्यूज़ आप यहाँ अलग से लिख दीजिए जो आप पी और क्यू को असाइन कर सकते हो। यहाँ पर एंड में क्या होता है, अगर एक भी फॉल्स है तो फॉल्स और दोनों ट्रू हैं तो ट्रू, यानी कि दोनों वन होंगे तो वन मिलेगा, और एक भी अगर फॉल्स हो गया, एक भी अगर ज़ीरो हो गया तो ज़ीरो। तो इसे आप देख सकते हो पहले दोनों में ज़ीरो है तो इसलिए ज़ीरो हो गया, इसमें ज़ीरो और वन है तो भी ज़ीरो हो गया, इसमें वन और ज़ीरो है तो भी ज़ीरो, सिर्फ लास्ट वाले में वन और वन है इसलिए आएगा वन। नेक्स्ट Implication if then conditional, तो ये इफ देन, uh, किस तरीके से काम करता है? In the conditional P, uh, uh, is Q, तो, तो, uh, it's like P, uh, conditional Q, uh, the first proposition, uh, the if clause, ठीक है, पी, ठीक है, तो जो फर्स्ट प्रपोजिशन होगा पी यहाँ पर वो क्या है, तो पी यहाँ पर क्या है, P is called the antecedent and the second proposition, uh, then, uh, then clause जो है, यानी कि ये जो आपका क्यू है इफ, uh, देन, तो ये कहलाएगा इफ कंडीशन या इफ प्रपोजिशन, और ये कहलाएगा देन प्रपोजिशन। तो देन क्लॉज जो है, देन क्लॉज आएगा क्यू इज हेयर, जो कि, uh, कहलाएगा कॉन्सिक्वेंट, राइट। तो एंटीसीडेंट और consequent in more complex conditionals the antecedent and the consequent could themselves be compound propositions, ठीक है, तो वो खुद भी एक कंपाउंड प्रपोजिशन हो सकते हैं। तो अभी यहाँ पर हम सिंगल सिंपल, अ, सिंबल्स लेके चल रहे हैं पी और क्यू को, तो यहाँ पी और क्यू की जगह कोई और स्टेटमेंट, प्रपोजिशन स्टेटमेंट्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो the conditional P implication Q will be false when P is true, अगर पी ट्रू है तो फॉल्स आएगा, और if, uh, and then Q is false. For all the other input combination it will be true, ठीक है। तो अगर पी ट्रू है तो क्यू फॉल्स आएगा, इट्स लाइक दैट। तो बस यहाँ पे पी ट्रू है तो क्यू फॉल्स हो गया, बाकी सबके लिए यहाँ पर ये देख रहे हैं आप, ठीक है। अगर आपका पी ट्रू है और क्यू फॉल्स है तो आपको ज़ीरो मिलेगा। तो आप देख सकते हैं पहले में पी ज़ीरो है तो कोई मतलब ही नहीं, वन आ गया। पी ज़ीरो है यहाँ पे भी कोई मतलब नहीं, वन आ गया। लेकिन अगर वन है तो यहाँ पर क्या होगा, चेक करेंगे क्यू क्या है। तो अगर वन है यहाँ पर P is true and Q is false, तो ये कंडीशन बन गई हमारी P is true and Q is false, तो आ गया यहाँ पर हमारा ज़ीरो, एंड दोनों वन है तो आ गया one. That's simple. Now equivalence. Equivalence bidirectional result into false when one of its component proposition is true and other is false. तो अगर एक ट्रू है और एक फॉल्स है तो जो रिजल्ट आएगा इक्विवेलेंस का वो फॉल्स होगा, ठीक है। In simple words we can, uh, remember like कि अगर पी और क्यू दोनों इक्वल हैं तो वन आएगा और अगर डिफरेंट हैं तो ज़ीरो आएगा। तो पी और क्यू दोनों इक्वल हैं, वन आ गया, दोनों डिफरेंट हैं, ज़ीरो हो गया। इट्स लाइक दिस. तो वन एंड वन लास्ट में और फर्स्ट में।